पहले गवर्नमेंट जॉब किसमें लग सकता है, nta net या फिर बीएड में? तो साथियों, नेट और नेट वर्सेज बीएड की आज इस video में मैं आपको बात करने वाला हूं कि कौन सा कोर्स करना आपके लिए ज्यादा जरूरी है जिससे कि आपको आपकी जो मंजिल है वो है साथियों गवर्नमेंट जॉब, वो प्राप्त हो जाए। तो इस video में मैं विश्लेषण करूंगा नेट का और बीएड का, तमाम चीजों पर बात करेंगे। योग्यता क्या होनी चाहिए, कहां से करें बीएड की फीस कम लगे, बीएड की फीस कितनी होती है, नेट कितने रुपए में हो जाती है, कितने दिन के कोर्सेज होते हैं, नेट कितने दिन का कोर्स होता है, बीएड कितने दिन का कोर्स होता है, कहां से करनी चाहिए, क्या-क्या लाभ हैं, ये तमाम चीजें, और नेट पास करने से क्या होता है, बीएड पास करने से क्या होता है, ऐसे तमाम पहलू आज के इस video में मैं कवर करने वाला हूं। तो अगर आप नेट वर्सेस बीएड इन दोनों में से क्या है बेस्ट जानना चाहते हैं तो इस पहली शर्त आपकी ये है कि ये video आपको पूरा देखना होगा। 10 मिनट का ये video होने वाला है। यकीन मानो अगर आपने जीवन के 10 मिनट निकाल लिए तो आप इस निर्णय पर पहुंच जाओगे कि आपको नेट करनी चाहिए या फिर बीएड। मैं आपको बतला दूं कि मैं नेट भी पास हूं, jrf भी पास हूं, मैंने बीएड भी किया है, मैंने पीएचडी भी किया है और मैं एक शिक्षक भी हूं, तो मैं आपको आसानी से इन चीजों का अंतर समझा सकता हूं। तो चलिए साथियों शुरुआत करते हैं एक एक चीज को समझने की। लास्ट तक ही आपको वीडियो देखना है। हाँ, आपको कमेंट्स भी करना है कि आप किस सब्जेक्ट से नेट करना चाहते हो या फिर आप बीएड करोगे तो टीजीटी पीजीटी के जो टीचर बनोगे वो किस सब्जेक्ट से बनना चाहते हो, ठीक है। ये आप नीचे कमेंट्स में एक बार मुझे करके बतला देना। तो नेट वर्सेज बीएड ये बहुत शानदार क्वेश्चन है जो आज के इस video में मैं कवर करने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले बता दूं, अनअकैडमी पर आप कभी भी Subscription लो किसी भी चीज का, नेट का, यूपीएससी का, एसएससी का, बैंक का, किसी का भी आपको Subscription लेना हो, रेफरल कोड LOKESH11 लगाया करो। इस कोड के लगाने से, LOKESH11 कोड लगाने से आपको तुरंत डिस्काउंट मिल जाएगा 20% का, 25% का या 10% का, जो भी ऑफर उस समय चल रहा हो। तो आपको LOKESH11 रेफरल कोड लगाना है। दूसरी बात यह कि अगर आपको पीएचडी वगैरह करनी है तो ये सब चीजें भी मैं आपको आगे समझा देने वाला हूं। तो सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं कि फीस कितनी लगती है। भाई हम गांव देहात के स्टूडेंट हैं, हमारे लिए पैसा बड़ा मायने रखता है क्योंकि अ, संसाधनों की कमी है, आर्थिक तंगी भी है। तो हम ये जान लेते हैं कि ऐसा कौन सा कोर्स है दोनों में से, नेट में से और बीएड में से, जिसमें सबसे कम खर्चा आता है, और फिर खर्चे के बाद और बात करेंगे। आइए सबसे पहले समझ लेते हैं साथियों नेट के बारे में, बीएड के बारे में समझ लेते हैं कि भाई साहब बीएड में कितना खर्चा आता है। आप लोग नीचे कमेंट्स करते जाइए लगातार, ताकि मुझे आपकी एक्टिविटी पता लग सके। चलिए हम सबसे पहले बीएड के बारे में समझ लेते हैं। देखो, अगर आप कहीं से भी बीएड करते हो तो एक लाख रुपए फीस लगेगी। अब आप भाग मत जाना, अभी सुनकर सुनते जाइए। अब मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि कहां से करेंगे ताकि कम फीस लगे। एक लाख रुपए मानकर चलो आप। देखो, दो वर्ष की होती है बीएड और दो वर्ष में पच्चीस पच्चीस तीस तीस हजार फीस लगती है। वैसे मैं आपको बता दूं, अलग अलग स्टेट में अलग अलग फीस होती है। अगर मुझे राजस्थान के बारे में जानकारी है तो एक उदाहरण अगर मैं राजस्थान का देता हूं तो यहां पर लगभग साठ हजार रुपए में आपकी पास हो जाती है नेट। अब इस, माफ करना, आपकी बीएड। अभी इसमें बहुत सारी चीजें हैं, इस चीज को समझते जाएंगे, है ना। और अगर मैं फीस की बात करूं नेट की, तो नेट में सबसे पहले आपको बता दूं, ये होती है दो वर्ष का। ये कोर्स कितना होता है? दो वर्ष का कोर्स होता है। ये दो वर्ष का कोर्स होता है। आप सुनते जाइए, समझते जाइए। ये होता है दो वर्ष का कोर्स, इसलिए आपको इतना खर्चा लग जाता है। जो नेट होती है साथियों, ये इसमें ये कोई फिक्स समय पर नहीं होती कि भाई आपका एक वर्ष का या दो वर्ष का कोई कोर्स होगा, क्योंकि ये बैचलर ऑफ एजुकेशन एक डिग्री है, नेट एक सर्टिफिकेट है। इसको समझो। इसकी क्या एक एग्जाम लगती है, इसकी क्या लगती है? एग्जाम लगती है। एग्जाम कब लगती है? साल में दो बार लगती है। एक लगती है साथियों जून में और एक लगती है दिसंबर। देखो, अब आपको इसकी ढंग से अगर आप तैयारी कर लेते हो घर बैठकर अनअकैडमी पर Subscription लेकर, तो आप केवल और केवल दस हजार रुपए में ये फीस लगेगी अनअकैडमी की, दस हजार रुपए फीस लगेगी और आप net exam को पास कर पाओ। अगर फॉर्म भरने में कितनी फीस लगती है, तो अगर नेट की अगर फॉर्म भरने की फीस बता दूं तो मैं आपको बता दूं, सामान्य वर्ग इसकी लगती है हजार रुपए, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की लगती है पांच सौ और एसटी एससी की लगती है ढाई सौ। ये फीस लगती है फॉर्म भरते समय। यानी कि सीधा सीधा हम ये कह सकते हैं कि नेट करना कम खर्चीला है। अब आगे हम कंक्लूजन पर पहुंचेंगे, अब रुके रहिए। नेट करना बहुत कम खर्चा है और आपको बीएड करने में, लेकिन बीएड के अपने लाभ हैं, क्योंकि पहले गवर्नमेंट जॉब किसमें लगेगी, डिबेट ये है, है ना। डिबेट क्या है कि पहले गवर्नमेंट किसमें लगे, जॉब लगेगी, डिबेट ये है हमारा आज का विषय ये है। तो सबसे पहले हमने समझी कि लगभग एक लाख रुपए का खर्चा आता है बीएड करने में, क्योंकि बीएड का तो दो साल का कोर्स होता है और जितने भी कोर्स होते हैं सब प्राइवेट कॉलेज करवाती हैं। तो साथियों आपको ये दो साल तक रेगुलर कॉलेज में जाना पड़ता है। अब मैं आपको आगे तरीका भी बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको रेगुलर आने जाने की आवश्यकता नहीं है। तो कितनी फीस लगती है, अब हमने इस डेटे को, डेटा को समझ लिया है कि हमने फीस कितनी लगती है। आगे हम बात करेंगे योग्यता क्या होनी चाहिए, क्योंकि हमने फीस समझना ज्यादा जरूरी है, योग्यता की तो बाद में बात कर लेंगे। देखो, योग्यता के लिए बीएड के लिए जरूरत है बीए, बीए, बीएससी, बीएससी या कोई भी बैचलर डिग्री, कोई भी बैचलर डिग्री नेट पास करने के लिए चाहिए आपकी एमए। अगर एमए कर भी रहे हो तो भी चलेगा, यानी कोई भी पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री चाहिए, पीजी, यानी इस समय आप एमए कर रहे हो। अभी मैं आपको यह भी बताने वाला हूं कि दोनों कैसे एक साथ करेंगे, अभी सारी चीजें भेद खुलेंगे इस क्लास में। आपकी एमए होनी चाहिए, पीजी होनी चाहिए, एमएससी होनी चाहिए, एमकॉम होनी चाहिए, इस तरीके से चीजें होनी चाहिए। और यहां पर कुछ परसेंट का अंतर है। अगर आप सामान्य वर्ग से हैं तो आपकी 55% होना जरूरी है कम से भी कम। अगर आप SC, ST, OBC, non creamy layer हैं तो 50% होनी चाहिए कम से कम। इतनी आपकी क्या होनी चाहिए, परसेंटेज होनी चाहिए एमए में। ध्यान रहे बीए की परसेंटेज कोई मायने नहीं रखती। अब सबसे पहली बात, यहां पर जो बीए में आपने बैचलर डिग्री जो की है, इसमें परसेंटेजों का क्राइटेरिया है। क्या है क्राइटेरिया? अगर आप सामान्य वर्ग से आते हैं तो आपको 50% कम से कम चाहिए। अगर आप जो अदर कैटेगरी से आती हैं तो आपको 45% कम से कम चाहिए। वैसे ये बता दूं, ये अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग क्राइटेरिया भी हो सकता है, मैं राजस्थान के हिसाब से यहां पर बतला रहा हूं, ठीक है। ये आप खुद से भी देख सकते हो। ये योग्यता आपको मिनिमम चाहिए। अगर आपके पास ये है, अगर आपने बीए में, अब बीए की जरूरत है, हमें एमए की आवश्यकता नहीं है, एमए की आवश्यकता यहां पर नहीं है। तो ये हमारी योग्यता साथियों यहां पर हो गई है। कितना टाइम लगता है पहले इस चीज को समझेंगे, फिर कंक्लूजन पर पहुंचेंगे कितना समय लगता है। देखो मैं अपने बारे में बतला दूं कि यार मेरा नाम है डॉक्टर लोकेश। आप लोग वीडियो देखने में धूमधाम लग रहे हो ना, तो आ, आपको कई बार लगता है कि सर हम आपको कहाँ ढूंढें, तो मुझे ढूंढने के लिए आपको अनअकैडमी पर आना पड़ेगा। कहाँ आना पड़ेगा मुझे ढूंढने के लिए? मुझे ढूंढने के लिए आपको अनअकैडमी पर आना पड़ेगा। वहां सर्च करना पड़ेगा डॉक्टर लोकेश कुमार मीणा के नाम से। मुझे अनअकैडमी पर मैं टॉप एजुकेटर हूं आपका nta net कैटेगरी में। यहां पर आकर मुझे आप फॉलो कर लीजिएगा, है ना, फॉलो कर लेना यहां पर आकर मुझे। और कभी भी अनअकैडमी क्लास ज्वाइन करो तो LOKESH11 कोड लगा लेना, इससे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और मेरा सपोर्ट मिल जाएगा। आपका मुझसे डायरेक्ट बात करने का अगर कभी मन हो तो ये टेलीग्राम चैनल है डॉक्टर लोकेश वाली अनअकैडमी, डॉक्टर लोकेश वाली अनअकैडमी टेलीग्राम चैनल है। इस टेलीग्राम चैनल के माध्यम से मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हो इस डिस्क्रिप्शन के माध्यम से, ठीक है गाइस। तो ये काम कर लेना आप यार एक बार फटाफट से, और LOKESH11 कोड लगा लेना। आइए अब हम आ जाते हैं हमारे टॉपिक की तरफ, जो हमने बीएड वर्सेस नेट कम कर रहे हैं। कितना समय लगता है? समय की बात मैं थोड़ी देर पहले कर चुका था, लेकिन यहां पर लगेगा 2 साल का समय, बीएड में लगेगा 2 वर्ष का समय, और यहां पर लगेगा 6 माह का समय। सारी चीज समझोगे तभी मैं आपको इसका वो बताऊंगा कंक्लूजन क्या है। 6 माह का समय। अब 6 माह का समय क्यों, क्यों लगता है कि नेट की एग्जाम को पास करने के लिए 6 माह पर्याप्त है। अब सबसे बड़ी बात क्या है कि यहां पर जो आपको दो वर्ष का समय मिल रहा है ना, ये आपको कहीं पढ़ने जाना पड़ेगा, ये किसी न किसी कॉलेज में आपको जाना पड़ेगा, किसी न किसी कॉलेज में आपको जाना पड़ेगा पढ़ाने के लिए भी और पढ़ने के लिए भी। यहां पर आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, घर से तैयारी कर सकते हैं। क्या साथियों, यहां पर आप क्या कर सकते हैं, घर से तैयारी कर सकते हैं। अभी क्लास है, मैं पंद्रह बीस मिनट बाद में कॉल करूं आपको ना। हाँ, ये घर से बैठकर आप तैयारी कर सकते हैं, यहां पर कहीं आने जाने की आवश्यकता नहीं है। यहां पर आपको कॉलेज जाना पड़ेगा और वो भी रेगुलर। क्या जाना पड़ेगा, रेगुलर। अब इसमें एक नियम और है यार, अब इसमें एक नियम है। नियम क्या है कि जो बीएड का जो फर्स्ट ईयर होता है, बीएड का जो फर्स्ट ईयर होता है उसमें आपको तीस दिन तक किसी स्कूल में पढ़ाने जाना होता है। तीस दिन तक किसी स्कूल में पढ़ाने जाना होता है। जब भी क्या होता है, तीस दिन तक किसी स्कूल में पढ़ाने के लिए जाना होता है। और सेकंड ईयर में आपको सौ दिन तक, यानी कि साथियों फर्स्ट ईयर, फर्स्ट ईयर में आपको थर्टी डे और सेकंड ईयर में आपको सौ डे, आपको सौ डे किसी अन्य जगह पढ़ाने के लिए जाना पड़ता है। यानी कि बिना रुपए पैसे में आपको पढ़ाने यहां पर जाना पड़ेगा, आपको कोई प्रकार की सैलरी नहीं मिलेगी और आप जानते हो आप लोगों से दबाकर काम लिया, लिया जाएगा। नियम तो ये कहता है कि दो वर्ष में आप डिग्री लोगे और उसके बाद में फिर आप टीचर की तैयारी करोगे। लेकिन यहां पर क्या है, केवल नेट को छह माह में पास करके आप प्रोफेसर बन सकते हो। अब सबसे बड़ी बात है कि तुम बन क्या सकते हो, ये देख लेते हैं कि तुम क्या बनोगे। देखो, आप नेट करके, जैसे ही नेट करोगे आप कॉलेज में, कॉलेज में क्या बनोगे, प्रोफेसर बनोगे। और अगर तुम बीएड करते हो तो आप क्या बनोगे, टीचर बनोगे स्कूल में। क्या बनोगे आप, क्या बनोगे, स्कूल में टीचर बनोगे। अगर आप बीएड करोगे तो क्या बनोगे, स्कूल में टीचर करोगे। अब आप सोचिए कि एक तो कॉलेज में कोई आदमी प्रोफेसर हो और एक स्कूल में टीचर हो। देखो अब टीचर भी कौन से बनोगे, अगर आपने बीए किया है, इधर देखिए, अगर आपने बीए किया है प्लस बीएड किया है, प्लस किया है बीएड, बीए प्लस बीएड किया है, तो आप टीचर बन सकते हो साथियों पांच से लेकर टेंथ क्लास तक के। इसमें कौन कौन सा आ जाएगा, इसमें आ जाएगा साथियों थर्ड ग्रेड और सेकंड ग्रेड। आप दो ग्रेड के शिक्षक बन सकते हो। अगर आपने एमए कर रखा है, मैं अलग पेन से लिख देता हूं ताकि आपको समझ आने में आसानी हो जाए। अगर आपने, अगर आपने एमए किया है, एमए प्लस आपने बीएड किया है, एमए प्लस बीएड किया है, एमए माफ करना, एमए, एमए प्लस बीएड किया है, तो आप पीजीटी यानी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर बन सकते हो। यानी कि ट्वेल्थ क्लास तक की जो स्कूल होती हैं उनमें पढ़ाने के लिए आप एलिजिबल हो जाओगे। लेकिन अगर आप नेट पास करते हो तो आप क्या पढ़ोगे? कॉलेज में पढ़ाओगे, सीधा सीधा। किसमें पढ़ाओगे आप? कॉलेज में पढ़ाओगे। अब मैं आप लोगों से पूछता हूं कि आपको नेट ज्यादा अच्छा लग रहा है या आपको इस समय, मैं कंक्लूजन बताऊंगा, आपको बीएड ज्यादा अच्छा लग रहा है। आगे आते हैं, अब दोनों में बेस्ट क्या है, ये सवाल यहां सबसे बड़ा उठ रहा है कि दोनों में बेस्ट क्या है। अब हम पहले फिर से यहां पर आ जाते हैं और अब समझ लेते हैं कि दोनों में बेस्ट हमारा क्या हो सकता है। हमारे लिए क्या जरूरी है? समय और पैसा। क्या जरूरी है? समय और पैसा। अब सबसे ज्यादा वैकेंसी कहां निकलती? हम यहां पर आ जाते हैं, वैकेंसी पर आ जाते हैं कि कहां से ज्यादा वैकेंसी निकलेगी, ये समझ लो पहले कहां से ज्यादा वैकेंसी निकलेगी। देखो देखो नेट की वैकेंसी, प्रोफेसर की वैकेंसी होती है, वो टीचर की तुलना में कब निकलती? B dot E D. अब दोनों को समझते हैं कि मान लो कि नेट की एक साल में अगर 500 वैकेंसी निकलती है, अगर नेट से मान लो एक साल में 500 वैकेंसी निकलती है, तो बीएड से यही वैकेंसी 1500 में निकलती है। ये 1500 से ज्यादा मैं 2000 भी कह सकता हूं कि क्या निकलती है, 2000 निकलती है। यानी कि जहां नेट से वैकेंसी निकलेंगी 500, वहीं साथियों बीएड से वैकेंसी निकलेगी 2000 या 2000 से भी अधिक। अब यहां पर किसके निकलेगी? यहां पर जो वैकेंसी निकलेंगी वो निकलेंगी सहायक प्रोफेसर की, इसे कहते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर। यहां पर जो वैकेंसी निकलेंगी साथियों फर्स्ट ग्रेड, अगर आपने एमए कर लिया है तो, एमए कर लिया है तो फर्स्ट ग्रेड की है ना, ऐसे कहते हैं पीआरटी। अगर आप पीआरटी समझ जाओ तो पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी। अगर आप इसको थर्ड ग्रेड, सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड में भी आप ले सकते हो, थर्ड, सेकंड और फर्स्ट ग्रेड, इस तरीके से आप इनको देख सकते हो। अब इन तीनों की वैकेंसी मिलाकर इनमें काफी ज्यादा निकलती है अनुपात, इनके नेट के अनुपात काफी ज्यादा वैकेंसी निकल। बट अब अब सवाल उठता, अब आपके मन में ये आ रहा होगा कि फिर तो गुरुजी हमको बीएड कर लेनी चाहिए, क्योंकि हमारा अल्टीमेटली गोल क्या है? हमारा अल्टीमेटली गोल है सरकारी नौकरी प्राप्त करना। एम आई राइट? आपके मन में यही ख्याल आ रहा है कि हमको अब तो बीएड करनी है, नेट की आवश्यकता हमारे लिए नहीं है, क्योंकि हमको पहले नौकरी लगना, आपके मन में ख्याल आ रहा होगा। अब आ जाते हैं कि बीएड पर आ जाते हैं। भाई बीएड में क्या है? देखो बीएड में इस चीज को समझो, इस चीज को समझो, बीएड में आप बीएड को समझो। बीएड में एक बिंदु क्या है, आपकी एक लाख रुपए फीस लग रही है। तो यार एक लाख रुपए हमारी क्या लग रही है, फीस लग रही है। अब किसके पास एक लाख रुपए है मुझे ये कह दो कि सर हमारे पास एक लाख रुपए फीस है देने के लिए। क्या आपके पास एक लाख रुपए फीस है? एक लाख को मैं आंकड़ा मानकर चल रहा हूं, हर स्टेट में अलग अलग है, कहीं एक लाख है, कहीं एक लाख से कम है, पर औसत चल रहा है सत्तर पचहत्तर हजार के आसपास तो सब जगह है। अब दूसरी और महत्वपूर्ण बात क्या है, क्या आपके पास दो वर्ष का समय है? क्या आपके पास दो वर्ष का समय है कि ठीक है अभी मैं दो साल तक बीएड कर लेता हूं और फिर इंतजार करूंगा वैकेंसी निकलने का और फिर जाकर फॉर्म अप्लाई करूंगा, फिर तैयारी करूंगा और फिर टीचर बनूंगा। बेटा जो ये दो साल है ना, ये कब पांच साल में कन्वर्ट हो जाएंगी आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि हमारे राज्यों की जो अधिकतर सरकारें हैं वो अपनी सरकार को बनाने और अपनी सरकार को बिगाड़ने के लिए टीचर भर्ती का उपयोग करती है हमेशा। जब सर चुनाव नजदीक आते हैं तो बंपर टीचर भर्ती निकाली जाती है और ऊपर नीचे एग्जाम करवा के ठूंस दिए जाते हैं और फिर पांच साल तक छुट्टी, फिर पांच साल तक बिल्कुल भी भर्ती नहीं निकालते, बस मूर्ख बनाते हैं। केवल विज्ञप्ति अखबार में आ जाएगा कि आ, शिक्षा मंत्री ने इतने भर्तियों को स्वीकृति दी, छह महीना तक वही चलता रहेगा, फिर फॉर्म भरवाएंगे, फिर डेट बढ़ाएंगे, फिर डेट बढ़ाएंगे, कुल मिलाकर पांच साल में एक बार भर्ती करवाते हैं। ये सच्चाई है तो नहीं है तो आप बता दो, जितनी मुझे नॉलेज है सच्चाई यही है, ऐसा करते हैं अधिकतर, खासकर स्टेट गवर्नमेंट तो ऐसा ही करती है। तो ये दो साल का समय पांच साल में परिवर्तन हो जाएगा और पांच साल में जाकर आप सोच लो कि अगर आज आप एमए कर रहे हो, बीए कर रहे हो, क्या आप चाहते हैं कि आपकी नौकरी पांच साल बाद लगे? और उसकी भी गारंटी नहीं है, क्योंकि पहले बीएड करो, बीएड करने के बाद में टीचर की तैयारी करो और फिर एग्जाम दो। नेट में नेट पास करने से फायदे क्या हैं, इस चीज को मैं आपको समझा दूं। नेट करने से क्या है कि आप केवल छह महीने में नेट पास हो जाओगे और उसके बाद में भारत देश में जहां भी वैकेंसी निकलती है आप वहां पर अप्लाई कर दोगे। लेकिन अब सवाल उठता है कि गुरुजी वैकेंसी तो बहुत कम आती है ना, यहां पर हम क्या करेंगे? वेरी गुड सवाल। अगर आपके मन में ऐसा सवाल आ रहा है तो आपने सवाल बहुत अच्छा किया। नेट आपको मजबूती देती है, नेट आपको मजबूती देती है, किस प्रकार से देती है इस चीज को समझो। देखो अगर आप नेट के साथ साथ jrf कर लेते हो तो आपको तकरीबन 25 लाख रुपए मिलते हैं। मैंने आपको फेलोशिप बतला दी थी ना, चालीस हजार रुपए पर मंथ मिलेंगे फेलोशिप के रूप में, ये लगा लो आप मोटा माटी, ये चालीस हजार रुपए पर मंथ मोटा माटी आपको फेलोशिप मिलेगी। तो एक तो आर्थिक रूप से आप आत्मनिर्भर बन जाओगे, पीएचडी करोगे तो हायर एजुकेशन में चल जाओगे, मोटिवेट हो जाओगे। और दूसरा देखो, नेट की तैयारी करने से कहीं ना कहीं हम टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, केवीएस एनवीएस की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि नेट के सिलेबस में जो चीज दी हुई है, नेट के सिलेबस में जो चीज दी हुई है वही हमसे टीजीटी और पीजीटी के रूप में पूछी जाती है। तो दो सवाल उठते हैं आपके सामने, अगर आपके पास पैसा है और अगर आपके साथ एक समय है तो आप बीएड भी करो और आप करो नेट की तैयारी भी। जो फाइनल वर्डिक है इस चीज को समझो। अगर आपके पास दोनों चीज हैं तो मैं कहूंगा आप बीएड भी करो प्लस नेट की तैयारी करो। अब नेट की तैयारी के फायदे क्या हैं? अगर आप नेट पास करते हो तो आप सीधे सीधे डायरेक्ट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हो जाओगे। और अगर आपने नेट पास किए तो आपका सब्जेक्ट पर सब्जेक्ट पर आपका कमांड हो जाएगा, जिससे जब भी आप बीएड की थ्रू एग्जाम दोगे टीजीटी पीजीटी की, जब भी आप बीएड के through TGT PGT KVS NVS first grade second grade third grade जो भी ग्रेड की एग्जाम दोगे, उन सब में ये सब्जेक्ट की तैयारी आपके काम आएगी। क्या है, जो नेट की तैयारी आप कर रहे हैं ना, वही आपके टीजीटी पीजीटी के उसमें आती है। एम आई राइट है ना? तो मेरी सलाह है कि अगर आपके पास दो वर्ष का समय है, अगर आपके पास पैसा है एक लाख रुपए खर्च करने को, एक लाख रुपए खर्च करने को है, तो मैं कहूंगा कि तुम बीएड में एडमिशन ले लो और नेट की तैयारी करना शुरू कर दो। और अगर आपके पास दो वर्ष का समय नहीं है और आपके पास पैसा भी नहीं है और आपके ख्वाब ऊंचे हैं कि हम लड़ेंगे, भिड़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, कुछ योग्य बनेंगे, तो तुम करो नेट। अगर आपके पास पैसे नहीं है तो तुम नेट की तैयारी करो। नेट में यह फायदा है कि तुम नेट करके तुम jrf कर लो और jrf करने के बाद में आपको फेलोशिप मिल जाएगी तकरीबन चालीस हजार रुपए पर मंथ। तकरीबन टोटल करूं पच्चीस लाख रुपए आपको फेलोशिप मिलेगी। जब आप आर्थिक रूप से सशक्त हो जाओगे ना, तो दुनिया की हर चीज को आप कवर कर सकते हो। क्या कर सकते हो? दुनिया की हर चीज आप यहां पर कवर कर सकते हैं। ओके गाइज, अब हम आते हैं कि बहुत से बच्चे कमेंट्स कर रहे हैं कि पीएचडी और बीएड क्या एक साथ कर सकते हैं क्या? इस चीज पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ जरूरी और आवश्यक बात बताऊंगा, क्योंकि अभी मेरी नजरों में जो वेटेज है ना, मैं अगर फाइनल वर्डिक्ट बोलना चाहूं तो दोनों चीजें हैं। तुम बीएड भी करते रहो साथ में, तुम नेट का फॉर्म, नेट भी, नेट भी तैयारी करो। नेट की तैयारी करोगे, बीएड में आपको अलग से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। बीएड में सिर्फ फॉर्म अप्लाई करना है आपको। ऐसा नहीं है कि बीएड को रात दिन बीएड की किताब पढ़ेंगे। कभी हमने बीएड में कोई व्यक्ति फेल होता नहीं देखा, इसलिए तैयारी चालू रखना नेट की। अब एक और सबसे बड़ी बात कि दो साल तक आपको किसी कॉलेज विश्वविद्यालय में पढ़ना पड़ेगा और पढ़ाना पड़ेगा। भारत देश में और भी रास्ते हैं, क्योंकि जितनी भी बीएड कॉलेज है वो प्राइवेट कॉलेज है और वह डोनेशन वगैरह भी चलता है। अगर आप कुछ डोनेशन करते हैं तो शायद थोड़ी बहुत मुक्ति आपको मिल सकती है। अब देखो, मैं कुछ कह नहीं सकता, आप तो अपना रास्ते जानते हो, आप अपने स्तर से कॉलेजेस में बात कर सकते हैं। अगर आपके पास पैसा है तो आप फीस वगैरह भर सकते हो। रही बात जो कैटेगरी में आते हैं लोग, जो S T, S C, O B C, P S W word के, उनको फेलोशिप भी बीएड में मिलती है, तो वहां आर्थिक भार उतना नहीं रहेगा, लेकिन समय जाएगा। अब हम कई मुद्दों पर बात करेंगे, अभी और भी कंक्लूजन बाकी है, लेकिन अभी हम बात कर लेते हैं साथियों कुछ और, क्योंकि बीएड करने में आपको पैसे की कमी लगेगी, पैसे की आवश्यकता नहीं है, माफ करना, बीएड करने में पैसे लगेंगे और समय लगेगा। नेट पास करने के लिए बीएड पैसे नहीं लगेंगे और समय भी नहीं लगेगा। बहुत कम समय में बहुत कुछ चीजें हो जाती हैं, बहुत कम समय में बहुत कुछ चीजें हो जाती हैं। बीएड का पैसा आपको नहीं मिलेगा। ओके, तो अब हम बात कर लेते हैं कुछ जरूरी चीज की। देखो, अनअकैडमी पर मैं क्लासेज करवाता हूं आपको पूरी तरीके से, एक अटेम्प्ट में कैसे NET JRF पास करें, ये सारी रणनीति मैंने आप लोगों के लिए बना रखी है। तो यार आप लोग क्या है, आप लोग एक काम करो, अनअकैडमी पर मुझे Dr Lokesh Kumar Meena के नाम से सर्च कर लो और फॉलो कर लो। यहां पर मेरी फ्री क्लास भी होती है, फ्री क्लास होती है साथियों रोज 10 बजे से। तो आप एक काम ये कर सकते हो कि रोज 10 बजे मेरी फ्री क्लास देखना। पहली क्लास को अनलॉक करने के लिए कोड है LOKESH11। ओके, लैपटॉप डिस हो गया, उसको मैं चार्ज में लगा देता हूं। तो आप जब तक आपके मन में क्या चल रहा है ये बताओ मुझे कि आपको बीएड और इस चीज को लेकर आप बहुत कंफ्यूजन रहते होंगे। उम्मीद है ये video आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा इस चीज को क्लियर करने में। लेकिन मेरा झुकाव अगर है, अगर मुझसे मेरा झुकाव पूछना चाहते हो तो मेरा झुकाव है नेट की तरफ कि तुम नेट करो ताकि ज्यादा झंझट से मुक्ति मिले, क्योंकि यार कौन जाएगा कॉलेज वॉलेज जाने के, ये सीट बनाओ वो सीट बनाओ वो असाइनमेंट तैयार करो। बीएड में तो भाई वो ही झंझट है, ये असाइनमेंट बनाओ वो असाइनमेंट बनाओ, अगर जुगाड़ नहीं है तो। तो मेरा आप लोगों से यही है कि आप नेट की तरफ जाइए, आपको ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। अगर आपके पास समय और पैसा दोनों है तो आप फिर दोनों की तरफ जाइए। अब मुझे क्या करना है, आप मुझसे बात कर लेना यहां से। कभी भी आपको प्लस क्लास ज्वाइन करनी है तो आप LOKESH11 कोड लगा लेना, सब्जेक्ट आपका भले ही कोई कोई ना हो। तो आप अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड करो हमारा, और अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड करने के बाद मोबाइल नंबर डालो, फुल नेम डालो, मेल आईडी डालो, स्टेट को सेलेक्ट करो, ओटीपी डालो, कॉम्पिटिटिव एग्जाम को सेलेक्ट करो। उसके बाद में साथियों आप अपना नेट वगैरह को सेलेक्ट करो, सब्जेक्ट सेलेक्ट करो और गेट Subscription पर क्लिक करो। जैसे ही आप गेट Subscription पर क्लिक करोगे आपको फीस का ऑप्शन दिखेगा। लेकिन आप फ्री वाली क्लास देखना चाहते हो तो Unacademy try for Unacademy free पर क्लिक करो और यहां पर साथियों जो स्पेशल क्लास होती है वो ही साथियों फ्री क्लास होती है। यहां पर लाइव क्लास अगर आप मेरी देखना चाहोगे तो लाइव क्लास होती है दस बजकर पंद्रह मिनट पर मॉर्निंग में डेली। यहां से चलती है क्लास ग्यारह बजकर थर्टी मिनट तक। तो ये आप काम कर लेना स्पेशल क्लास। अगर आप प्लस क्लास ज्वाइन करना चाहते हो तो प्लस और आइकॉनिक दो Subscription मिलेंगे, आप प्लस क्लास ज्वाइन कर लेना। और यहाँ पर 12 मंथ की फीस वैसे तो 15,950 है, लेकिन डिस्काउंट लग जाएगा LOKESH11 कोड के बाद में और फीस कम हो जाएगी। डेबिट कार्ड, ईएमआई, यूपीआई से आप पेमेंट कर सकते हो। तो आप मुझे बताओ कि आप लोग क्या समझे हो इस video से, आपके मन में क्या समझ आया है? अब बताओ क्या समझे हो आप लोग। एक लाइन में बताऊं, एक लाइन में ये बताऊं, अगर आपके पास पैसा है 1 लाख रुपए फीस भरने के लिए, और अगर आप सामान्य वर्ग से हैं तो आपको 1 लाख रुपए के लगभग फीस भरनी पड़ेगी। और अगर आप S T, S C, OBC, N ऐसे लोग हैं जिनको मान लो फेलोशिप मिलती हो, स्कॉलरशिप मिलती हो, तो भी आप बीएड कर सकते हो, क्योंकि स्कॉलरशिप मिल जाएगी तो पैसे तो नहीं लगेंगे। तो बीएड साथ में चलने देना, क्योंकि बीएड को साथ साथ चलने दो। बीएड में ऐसा नहीं कि आपको अलग से कुछ पढ़ने की जरूरत हो ना, बीएड को साथ साथ होने दो और नेट की तैयारी करो दबा के, क्योंकि नेट की तैयारी करने से आप सब्जेक्ट स्ट्रांग हो जाएगा। और बीएड में तो कोई पढ़ने की जरूरत है नहीं, आपको स्कूल में वैसे ही जाना है और काम हमारा हो जाएगा। ओके, बहुत ज्यादा आपको वहां पर बीएड में पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती, आप डोनेशन वगैरह का जुगाड़ भी कर सकते हैं। तो नेट की तैयारी करो, साथ में अगर पॉसिबल हो सके तो बीएड का फॉर्म भी लगा दो। हाँ, S T, S C, OBC, non creamy layer जिनको फेलोशिप मिलती है वो फेलोशिप के लिए अप्लाई कर देना, फीस तो वहां चली जाएगी। जो सामान्य वर्ग है वो थोड़ा सा अपने हिसाब से देख लेना, राइट। अब तो ईडब्ल्यूएस का भी शायद मुझे तो उसका फेलोशिप स्कॉलरशिप का तो पता नहीं, लेकिन रिजर्वेशन के क्राइटेरिया में तो वो भी है। और ये कर लेना मेक श्योर कि नेट की तैयारी जरूरी है। अगर आप कुछ भी करो, बीएड करो ना करो, लेकिन नेट की तैयारी तो आपको कंपलसरी करनी करनी है, क्योंकि नेट की तैयारी से आप अगर बीएड करते हो तो आपके लिए आसान हो जाएगा, आपका जो विषय है ना वो बिल्ड हो जाएगा अच्छी तरीके, विषय आपका बिल्ड हो जाएगा अच्छी तरीके से। तो मेरा कंक्लूजन क्या है, नेट की तैयारी करो और अगर आपके पास समय है, पैसा है तो बीएड भी कर लो, लेकिन नेट की तैयारी तो करनी करनी है। हमारे साथ करो, छह महीने का कोर्स ज्वाइन कर लेना, बारह महीने का कोर्स ज्वाइन कर लेना, गारंटीड सफलता आपको मिल जाएगी, ये वादा है मेरा। Okay guys, referral code LOKESH11 लगाना, जब भी आपको जरूरत पड़े इस टेलीग्राम चैनल के माध्यम से जुड़ जाना। और हाँ, अगर आपको पीएचडी वगैरह करनी है तो इन सब में मैं आपको मदद कर दूंगा, तो अनअकैडमी ज्वाइन कर लेना, वहां पर सारी क्लासेज को देख लेना। ठीक है साथियों, I hope मैंने आपको सारी चीजें समझा दी हैं। अब बस इतना ही यार, और कुछ और कुछ अगर छूटा हो तो उसे कमेंट्स में लिख देना, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। इस video को लाइक नहीं किया क्या आप लोगों ने अब तक? मैं देखूं, अरे बाबा, आप लोगों ने वीडियो लाइक नहीं किया, भूल जाते हो क्या आप लोग बीएड लाइक, बीएड लाइक करना, आप भूल गए थे लाइक करना? वीडियो को लाइक कर दो। ओके गाइस, फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जय हिंद जय भारत कहते रहिए। नमस्कार।